विशाल चोडेल गाए होटेल जूली अपनी मा सीमा के साथ शहर से अपने गाउं जा रही थी गाउं जाते वक्त सीमा अपनी बेटी जूली से बोलती है बेटा जूली, तुम्हारे पापा के जाने के बाद शहर से इस गाउं में घर संभालना बहुत मुश्किल हो गया है बेटर यही है कि इस गाउं वाले घर को बेच दिया जाए और शहर में अपना बिजनस अच्छे से हम चलाए हाँ, सच में लगता है कि ऐसा करना ठीक रहेगा हाँ, बेटा जुली, तुम्हारे पापा के जाने के बाद इतनी दूर इस गाउं में सफर करना और काफी रात भी हो जाती है इसलिए मैं सोच रही हूँ कि इस घर को ना ही रखो आँ, ठीक है मा, जैसा आपको सही लगे, वैसा करिये वैसे मा, और कितने देर लगेगी गाउं पहुचने में? पता नहीं बेटा, अभी तो बहुत दूर है यही पास में एक होटेल है, हम वही रुकेंगे आज और कल सुबह गाउं के लिए निकलेंगे, ठीक है? ठीक है मा सीमा कार चला ही रही होती है, इतने में जूली चिलाती है क्या हुआ जूली, तुम इस कदर चिला क्यों रही हो? मा, वहाँ कोई था कहाँ पर जूली? अपनी कार के आगे मा कोई जानवर होगा जूली, क्योंकि मुझे तो कोई नहीं दिखा आमा हो सकता है, शायद मेरा कोई वहम हो खेर जूली, तुम ठक गई हो, तुम्हें आराम करना चाहिए आख बंद करके सो जाओ, और जब होटेल आएगा, मैं तुम्हें उठा दूगी ठीक है मा इतना कहकर जूली अपनी आखें बंद करके सो जाती है और थोड़ी देर बाद, जूली और सीमा होटेल के पास आ जाती है और अब सीमा उसको उठाती है तब जूली अपनी मा से बोलती है ममी, ये गाय जैसा होटेल, ये कैसा अजीब और गरीब होटेल है मा, कोई और होटेल नहीं मिला क्या तुम्हें क्यों? इसमें क्या परिशानी है? ये होटेल अपना नहीं, बलकि बुरे सपने जैसा लग रहा है मुझे तो बेटा जूली, एक रात की ही तो बात है हमें कौन सा यहाँ दुनिया बसानी है? मैं भी पता नहीं क्या सोच के आपके साथ यहाँ पर आ गई इससे अच्छा तो मैं अपने घर पर ही ठीक थी जूली बोल ही रही होती है कि इतने में उसकी नजर अपनी मा के ऊपर जाती है लेकिन उसकी मा वहाँ पर उसको नहीं दिखती और वो मा मा कहकर चुलाने लगती है और अपने आगे पीछे देखने लगती है लेकिन उसकी मा उसको कहीं नहीं दिखती जैसे ही वो अपने पीछे मुड़ती है वैसे ही उसको एक भानक चेहरा दिखाई देता है जो एक चुडैल का था और जूली डर जाती है डर के वो अंदर भाग जाती है और जब अंदर भागती है तो अंदर जाकर वो देखती है सभी कमरे के दर्वाजे खुल रहे थे और बंद हो रहे थे और अब वो खुद को एक कमरे में बंद कर लेती है थोड़ी देर बाद बाहर से आवाज आती है जूली, बेबी कम आउट साइट देखो, तुम्हारी मा है बाहर आओ, उपन दे डोर अपनी मा की आवाज सुनकर जूली ने दर्वाजा खोल दिया और अपनी मा को देखकर सुकून भरी सांस ली और अपनी मा को सारी बात बता दी उसकी मा उसको बोलती है अरे जूली बेटा, ऐसा कुछ भी नहीं है यहाँ पर तुझे न, यहाँ सिर्फ वहम हुआ होगा तुझे पता है, तेरी डाड और मैं शादी के बाद यहीं पर रुके थे पहले तो यह बहुत खुबसूरत हुआ करता था लेकिन अब मानो इसको किसी की नजर लग गई हो वैसे भी सिर्फ एक रात की ही तो बात है आपस में बात कर ही रहे होते हैं कि इतने में पीछे से एक औरत लाल टेन लेकर बोलती है सुनिए दोनों डरते हुए पीछे देखते हैं तब उन्हें एक औरत हाथ में लाल टेन लिए दिखाई देती है आप कौन है? माफ किचेगा मैंने आपको डरा तो नहीं दिया ना मैं विद्या हो यहां की देखभाल करती हो अगर आपको कोई भी दिकत या परिशानी हो तो आप सीधा मुझसे बोलना मुझे आप कभी भी आवास लगा सकते हैं मैं दुरंत आपके सामने आ जाऊंगी जी आपका धन्यवाद हमें कोई जरूरत होगी तो हम आपको जरूर बताएंगे इतना कहकर विद्या वहां से चली जाती है और वहीं सीमा और जूली अपने कमरे में जाकर सो जाते हैं आधी रात को जूली की आखे खुलती है और वो देखती है कि उसकी मां हवा में उड़ रही है और जोर-जोर से चिल्ला चिल्ला कर हस रही है ये सब देखकर जूली बहुत डर जाती है और जोर-जोर से चिल्लाने लगती है उसकी मा के बाल खुले हुए और हवा में लहरा रही थे और वो तेज-तेज हस रही थी और उससे बोल रही थी मैं तेरी कोई मा नहीं हूँ मैं यहाँ पर मामूली लड़कियों को लेकर आती हूँ और उनका खून पी जाती हूँ आज तु मुझसे नहीं बचेगी और मैं तेरी कोई मा नहीं हूँ यह तुम क्या बोल रही हो और अगर तुम मेरी मान नहीं हो तो फिर तुम कौन हो बताओ मुझे मैं जानना चाहती हो आगर तुम मेरे पीछे क्यों बड़ी हो क्यों मेरी जान लेना चाहती हो तुम मैं तुम्हें बताती हूँ आखिरकार तुम मरने वाली हो और तुम्हारी आखरी इक्षा पूरी करना मेरा फर्ज है सीमा अपनी गाई के साथ आदी रात को इस जंगल के रास्ते जा रही थी कि तभी सीमा के पीछे कुछ गुंडे लग गए और उस जंगल में सीमा को चारो तरफ से घेर लिया सीमा अपनी जान बचाने के लिए इधर से उधर भाग रही थी और उनसे कहती है मुझे जाने दो मेरी गाई के पेट में बच्चा है मुझे और मेरी गाई को छोड़ दो हम दोनों ने आखिर तुम लोगों का क्या किया है जो तुम हम दोनों के पीछे हाथ धो कर पड़े हुए हो सीमा को वहां सबी गुंडे चेड रहे होते हैं कि वहां से कुछ लड़कियां गुजर रही होती है लेकिन उसको इस हालत में देखकर उन लड़कियों ने उसकी मदद नहीं की और वहां से चली गई सीमा हर किसी से मदद मागती रही लेकिन वहां से आने जाने वाली हर ओरत और आदमी उसको देखकर चले गए लेकिन उसकी किसी ने भी मदद नहीं की सीमा को बचाने के लिए उसकी गाए ने उन गुंडों को मारा लेकिन वो प्रेगनेंट थी इस वजा से वो सीमा को नहीं बचा पाई और सीमा की आँखों के सामने उसकी गाए को जला कर मार दिया वहीं उसके साथ दुश्कर्म करने की कोशिश की गई लेकिन वो सफल नहीं हो सके और सीमा ने अपनी जान गवा दी तब सीमा की आत्मा निकल कर अपनी गाए के अंदर आ गई और तब से सीमा ने यहां इस गाई के पेट में अपना होटेल नाम का एक होटेल खोल लिया मैं सबसे मदद की गुहार लगाती रही लेकिन मेरी मदद किसी ने नहीं की और इस तरह मैंने अपनी जान गवा दी और मैंने तब से कसम खाली कि यहां से हर घुजरने वाले इंसान को मैं बाहर दूँगे मैं मानती हूँ कि तुम्हारे साथ बहुत गलत हुआ है लेकिन हर लड़की या हर इंसान वैसा नहीं होता जैसा तुमने सोच लिया है मैं वैसी नहीं हूँ मैं तुम्हें इंसाफ दिलाओंगे पर तुम ये मौत का खेल बंद करो प्लीज नहीं, मैं किसी को माफ नहीं करूंगी और तुम्हें क्या लगता है? मैंने अपने कातिल को मारा नहीं? तुम बहुत बड़ी गलत फहमी में हो सीमा अब जोली को मारने ही वाली होती है कि इतने में पीछे से विद्या आकर उसके उपर गंगा जल चड़क देती है और सीमा दर्द से करहाने लगती है और धीरे धीरे करके वो जलकर मर जाती है विद्या तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद आज तुमने मेरी जान बचाई है मैं तुम्हारा शुक्रियादा कैसे करूँ पर मुझे एक बात नहीं समझ में आ रही आखिर मेरी मॉम कहा है जूली तुम्हारे मं भी शहर में ही है अब तुम आराम से अपने घर जाओ इतना कहकर जूली विद्या को गले से लगा लेती है और जैसे ही वो उस होटेल से निकलती है धीरे धीरे करके वो चुडेल का गाय होटेल जलके भस्म हो जाता है और जूली शहर अपने घर अपनी मा के पास चली जाती है और अब अपनी मा को सब कुछ बताते हुए अपनी आगे की नई जिन्दगी की शुरुआत करती है और खुशी से रहती है